हेलो एवरीवन, रुकू किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाऊँगी मटर की छोले। आपने तो चने की छोले बहुत ही खाए होंगे, लेकिन मटर के चने की छोले का स्वाद ही अलग होती है। आइए हम बनाने चलते हैं, आप भी एक बार बना के देखें। जीरा ले लिया है फ़ोरन के लिए, दो तीन लाल मिर्च सूखी हुई, तेज़ पत्ता, दो तीन कटा हुआ हरी मिर्च और प्याज दो तीन बड़ा साइज़ का काट लिया है। मैंने मटर को रात भर भिगो के रख दिया था। अब मैं इसमें नमक और छोला मसाला और ये है गरम मसाला और अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने पीस लिया है। हल्दी पाउडर डालेंगे और इसमें लाल मिर्च पाउडर, अब जैसा तीखा खाते हैं वैसा बनाएँ और दो तीन चम्मच सरसों का तेल मैंने यूज़ किया है। अब चलिए मैं बनाने चलती हूँ। इस तरीके से आप बनाकर देखें, बहुत ही इजी है बनाना और टेस्टी भी लगेगी, स्पाइसी भी। मैंने कुकर में तेल रख दिया है, सरसों तेल। अभी गैस पे मैं कुकर नहीं रखी हूँ। उसमें मैं जो मटर उबाल, ये फूलने के लिए डाले थे वो मटर डाल दे रही हूँ कुकर में। आप पाँच छः घंटा भी मटर फुला सकते हैं या रात भर भी भिगो के रख सकते हैं। उसमें मैं हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट मैं यूज करूँगी। इसमें डालूँगी गरम मसाला और छोला मसाला और नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। अब मैं इसमें डालूँगी प्याज, सारे प्याज को मैं इसमें डाल दूँगी और हरी मिर्च और इसमें तेज़पत्ता, अब लाल मिर्च और इसमें मैं डालूँगी अब जीरा। सबको डाल के अच्छे से इसको हाथ से मिला लेंगे। देखिए इस तरीके से खूब अच्छा से मिलाएंगे। इस तरीके से आप बनाकर देखें, बहुत ही टेस्टी बनेगी आपका छोला। अब मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ एक कप, एक कप इसलिए क्योंकि इसका प्याज छोड़ता, प्याज का पानी निकलता है। गैस को ऑन करके उस पर कुकर में डाल दिया, इसका ढक्कन लगा दिया है। अब ये पाँच से दस मिनट में बनके रेडी हो जाएगा। इसका प्रेशर बनेगा। थोड़ा सा मैं उस पर पाँच मिनट के लिए रहने दूँगी। एक सीटी में ये छोला बनके रेडी हो जाएगी। आप इसे चावल, पूड़ी, पराठा या भटूरे ये सब के साथ आप सर्व कर सकती हैं।
मैं गैस को गैस को फ्लेम हाई ही रख के बंद कर दिया है। अब कुकर को मैं प्रेशर निकल जाता है, तब उसका मैं खोल रही हूँ इसको। देखिए कितना टेस्टी यम्मी बनी है छोला। अगर आपने मेरे चैनल को अभी लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और लाइक कमेंट्स करना ना भूलें। कमेंट्स में बताएँ कि मेरा छोला कैसा बना है। और मैं इसे सर्व कर रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है और स्पाइसी भी लगेगी खाने में। इस तरीके से एक बार बनाकर देखें, आप चने की छोला खाना भूल जाएँगे। और ढेर सारा मेरे वीडियो को बढ़ाते रहें।